वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल गाइज आज मैं आप लोगों के लिए ओक्सफोर्ड बेसिक इंग्लिस ग्रामर एक्सरसाइस 32 स्वाल्व करूँगा आप इसी तरह के ग्रामर और ट्रांसलेशन से रिलेटेड वीडियो च्रावलर देखना चाहते हैं तुमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें चीतना हो सके अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर भी करें ताकि उन्हें भी इसका लाम मिल सके मस्कुलिन जेंडर से पुरुष जाती का बोद होता है और फेमिन जेंडर से इस्तरी जाती का बोद होता है तो चलिए विश्यक्सर साहिद को मैं शॉल्ब करूँगा और जितनी आवसद्ता होगी एक्स्प्लेण करूँगा So keep patience and watch properly कहता है कि इनके masculine forms लिखे हैं अर्थात ये जितने भी है feminine form में है अर्थात ये sterling है और इनका pulling लिखना है अर्थात इसका masculine form आपको बताना है लिखना है अब सबसे पहلا क्या है mother Mother means क्या हमा ya माता होता है तो इसका pulling अर्थात masculine form क्या हो जागा father हो जाएगा, ठीक है, father means पिता, अब देखो यहाँ पर क्या है, bitch bitch means क्या होता है, कुतिया होता है, ठीक है, यह feminine form में है, तो इसका masculine form क्या हो जाएगा, dog हो जाएगा अर्थात कुत्ता, ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, bride bride means क्या होता है, दुलन होता है, यह feminine form में है, तो इसका masculine form अर्थात इसका pulling क्या हो जागा, bridegroom हो जागा, ठीक है, bridegroom, अब है sister, sister means burn, तो इसका masculine form क्या हो जागा, brother हो जागा, ठीक है, अब है hand, hand means मुर्गी, इसका masculine form क्या हो जागा, cock हो जागा, ठीक है, cock means मुर्गा, अब यहाँ पर है omen, omen means अर्था होता है, तो इसका masculine form क्या हो जागा, man हो जागा, ठीक है, अब क्या है lioness, lioness means share नहीं होता है, तो इसका masculine form lion हो जागा, ठीक है, lion means share, अब क्या है Jewess, इसका मतलब हो जागा, यहूदिन, तो इसका masculine form क्या हो जागा, Jew हो जागा, ठीक है, Jew means यहूदी, अब क्या है दखो, price test, price test means क्या होता है, पुजारीन होता है, तो इसका मस्कुलीन फॉर्म क्या हो जागा, प्राइस्ट हो जागा, ठीक है, प्राइस्ट मींस पुजारी, अब क्या है यहाँ पर, टैग्रेस, टैग्रेस मींस क्या होता है, बागीन होता है, तो इसका मस्कुलीन फॉर्म अर्थात पुलिंग क्या हो ज ठीक है, master means malik, अब क्या है sister in law, sister in law means क्या होता है, साली होता है, तो इसका masculine form क्या हो जागा, साला, अर्थात brother in law हो जागा, ठीक है, अब क्या है, sea goat, दखो, sea goat means क्या होता है, बकरी होता है, तो इसका जो masculine form होगा, अर्थात, इसका जो pulli होगा, वो क्या होगा, he goat होगा, अर्थात बकरा, ठीक है, sea goat का masculine form क्या हो जागा, he goat, I hope you understood,